हेलो बेटा, आज हम world history के कुछ क्वेश्चन हैं वो करेंगे जो इम्पोर्टेंट है बेटा, इसका पार्ट 2 है। तो चलो शुरू करते हैं बेटा। क्वेश्चन है बेटा, थ्रू द डार्क कॉन्टिनेंट नामक पुस्तक किसने लिखी थी? बेटा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है स्टैनली ने बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, 1917 ईस्वी में रूस में एक क्रांति मार्च में हुई थी, दूसरी क्रांति किस माह में हुई थी? तो बेटा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है नवंबर में बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, रूस की क्रांति के समय रूस का जार कौन था? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है बेटा निकोलस द्वितीय था बेटा रूस की क्रांति के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, चीन में क्रांति किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन बी बेटा राइट आंसर है 1911 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, दास कैपिटल नामक पुस्तक का रचयिता कौन था? तो बेटा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है मार्क्स था बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, 1919 ईस्वी में प्रारंभ में हुए पेरिस शांति सम्मेलन का काल क्या था? तो बेटा ये था 5 वर्ष का, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, पेरिस के शांति सम्मेलन में कुल कितने राष्ट्रों ने भाग लिया था? ऑप्शन ए राइट आंसर है बेटा 32 राष्ट्रों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, लीग ऑफ नेशंस का वैधानिक रूप से जन्म किस वर्ष हुआ था? तो ऑप्शन बी बेटा राइट आंसर है 1920 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, फांसीवाद का जनक कौन था? तो ऑप्शन बी बेटा राइट आंसर है मुसोलिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, राष्ट्र संघ किस वर्ष समाप्त हुआ? तो ऑप्शन बी बेटा राइट आंसर है 1946 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, फांसीवाद का उदय कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है बेटा इसका राइट आंसर इटली में। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, फांसीवादी किन किस रंग की कमीज पहनते थे? तो बेटा ऑप्शन सी है इसका राइट आंसर काले रंग की। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, इटली में प्रमुख फांसीवादी नेता कौन था? तो ऑप्शन बी बेटा राइट आंसर है मुसोलिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, पेपोलो डी इटेलिया नामक पत्र किसने प्रकाशित किया? तो ऑप्शन ए है बेटा राइट आंसर इसका मुसोलिनी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, स्वतंत्रता से पहले अमेरिका में कितनी बस्तियां या उपनिवेश थे? तो ऑप्शन डी है बेटा इसका राइट आंसर 13 बेटा, यानी 13। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेपोलियन ने पिरामिडों का युद्ध किस देश के साथ लड़ा था? तो ऑप्शन ए है बेटा इसका राइट आंसर मिस्र के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, फ्रांस की राज्य क्रांति 1789 में, अ, ईस्वी का प्रमुख नारा क्या था? तो बेटा ये था ऑप्शन ए है इसका राइट आंसर स्वतंत्रता, भ्रातृत्व एवं समानता। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेपोलियन ने सिविल कोड किस वर्ष तैयार करवाया? तो ऑप्शन सी है बेटा इसका राइट आंसर 1804 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी बेटा राइट आंसर है इसको जापान को कहा जाता है बेटा। जोलवरीन संघ की स्थापना किस देश में हुई थी? तो ऑप्शन सी है बेटा इसका राइट आंसर जर्मनी में, ऑप्शन सी बेटा। थैंक यू बेटा।